अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी वतन अज़ीज़ पाकिस्तान और एशिया की पहली जबकि दुनिया की दूसरी ओपन यूनिवर्सिटी है। उन्नीस सौ चौहत्तर में पार्लिमानी एक्ट के तहत कायम होने वाली ये यूनिवर्सिटी इस वक्त दुनिया की बड़ी यानी मेगा यूनिवर्सिटियों की सफ़ में शामिल हो चुकी है। इसके तमाम प्रोग्राम्स एच ई सी यानी हायर एजुकेशन कमीशन से मंजूर शुदा हैं। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी मुल्क और बैरून मुल्क रहने वाले पाकिस्तानी तलबा और तालिबात को मुआशरती खिदमत की गरज से कम खर्च और काबिल दस्तरस तालीम को आम करने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी पर मबनी फासलाती निज़ाम तालीम के ज़रिए कारामद इल्म उनकी दहलीज़ पर फराहम कर रही है। फासलाती निज़ाम तालीम जिसके तहत वो लोग जो वक्त पर तालीम हासिल न कर सके हों, अपने कारोबार और अपनी मुलाजमत को जारी रखते हुए तालीम हासिल कर सकते हैं और अपने कारोबार और मुलाजमत में बेहतरी के मवाक़े भी पैदा कर सकते हैं। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी ने अपने काम का आगाज़ उन्नीस सौ चौहत्तर में चंद कोर्सेज़ के इजरा से किया और आज ये यूनिवर्सिटी मैट्रिक से लेकर एम फिल और पी एच डी की सतह तक तकरीबन 1250 कोर्सेज पेश कर रही है और इसके तलबा की तादाद तकरीबन साढ़े पाँच लाख से बढ़ गई है। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी ने मुल्क की तालीमी ज़रूरियात को मद्देनज़र रखते हुए फासलाती निज़ाम तालीम के साथ साथ रस्मी तालीम का भी आगाज़ कर दिया है। दाखिला बहार 2010। सेमेस्टर बहार 2010 के दाखिले 5 फरवरी से शुरू होकर 20 मार्च को ख़त्म हो गए हैं। इन दाखिलों में जो कोर्सेज मेरिट की बुनियाद पर हैं, उनकी जांच पड़ताल का काम जारी है। जो तलबा और तालिबात मेरिट पे पूरा उतरेंगे, उनको शोबा दाखिला की तरफ से लेटर भेजा जाएगा। इस लेटर के साथ अपनी फ़ीस जमा करवा कर आप अपना दाखिला करा सकते हैं। जिन कोर्सेज में एन टी एस लाजमी है तो उनके लिए एन टी एस पास करना ज़रूरी होगा, जिसका शेड्यूल आपको मिल जाएगा और एन टी एस पास करने के बाद आपको इसका सर्टिफिकेट पेश करना होगा। इसके बाद आपको दाखिला और फीस का लेटर मिलेगा। आप इस लेटर के ज़रिए अपना दाखिला करवा सकते हैं। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी का फासलाती निज़ाम तालीम दूसरे कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ से मुख्तलिफ है।
जैसे ही दाखिलों का अमल ख़त्म हो जाएगा तो शोबा दाखिला की तरफ से दाखिला की लिस्ट शोबा तरसील को फराहम कर दी जाएगी। तो शोबा तरसील आपके कोर्सेज़ की किताबें और इम्तिहानी मशक़ें, पर्द, रेडियो टीवी शेड्यूल और इम्तिहानी मशक़ें जमा करवाने का शेड्यूल और ज़रूरी हिदायतनामा एक पैकेट में आपके दिए हुए पते पर रजिस्टर्ड डाक के ज़रिए रवाना कर देगा। इन किताबों के पैकेट पर आपका रोल नंबर और रजिस्ट्रेशन नंबर दर्ज होगा, जिसे आप अपने पास नोट कर लें। किताबों के मिलने के बाद आपको आपके नज़दीकी रीजनल ऑफिस की तरफ से मुकर्रर किए गए ट्यूटर की तरफ से ट्यूटर लेटर मौसूल हो जाएगा, जिस पर आपके ट्यूटर का नाम और ट्यूटोरियल सेंटर का पता दर्ज होगा। याद रहे, मुख्तलिफ कोर्सेज के मुख्तलिफ ट्यूटर लेटर आएंगे। अगर आपको ये लेटर मौसूल ना हो तो आप अपने करीबी रीजनल ऑफिस से ट्यूटर का नाम और पता हासिल कर सकते हैं। फासलाती निज़ाम तालीम के तहत ट्यूटोरियल मीटिंग क्लास वर्क का लाज़मी जुज़्व है। इसके लिए ट्यूटर के दिए हुए पते पर आपको शेड्यूल के तहत आना होगा और अपने ट्यूटर से ट्यूटोरियल मीटिंग करनी होगी। मीटिंग से पहले आप अपने घर में किताब पढ़कर और मुश्किल सवालात नोट कर लीजिए। ये मुश्किल सवालात अपने ट्यूटर से आप हल करवा सकते हैं और अपने साथी तालिब इल्मों से यूनिवर्सिटी के मुतालिक मालूमात भी हासिल कर सकते हैं। इसके बाद इम्तिहानी मशक़ें जमा करवाने का मरहला आता है। ये इम्तिहानी मशक़ें आपको शोबा तरसील की तरफ से भिजवाए गए बस्ते में मौजूद होंगी। हाफ क्रेडिट के लिए दो, फुल क्रेडिट के लिए चार इम्तिहानी मशक़ें होती हैं। ये इम्तिहानी मशक़ें आपने कोर्सेज़ की किताबें और लाइब्रेरी में मौजूद मुतल्लिका किताबें पढ़कर, रेडियो टेलीविज़न के प्रोग्राम देख और सुनकर, ट्यूटोरियल मीटिंग में ट्यूटर से डिस्कस करने के बाद आपको अपने लफ्ज़ों में लिखनी होती हैं, ताकि आप इम्तिहान की अच्छी तरह तैयारी कर सकें। इनको लफ्ज़ ब लफ्ज़ किताब से नकल नहीं करना होता। इम्तिहानी मशक़ें लिखने के बाद इनके ऊपर तीन परत लगाकर, जिन पर ट्यूटर का नाम, कोर्सेज, इम्तिहानी मश्क नंबर और दूसरे हिस्से पर अपना नाम और रोल नंबर लिखकर ट्यूटर को बज़रिया रजिस्टर्ड डाक उसके पते पर दिए हुए शेड्यूल के तहत रवाना करें। याद रहे, ये इम्तिहानी मशक़ें पंद्रह दिन के बाद अगर आपको ट्यूटर की तरफ से चेक शुदा इम्तिहानी मश्क और एक परत पर लगे हुए नंबर्स, हिदायत और हिदायत लिखे हुए के साथ आपको वापस मिलनी चाहिए। अगर आपको वापस ना मिले तो अपने ट्यूटर से या मुतल्लिका करीबी रीजनल ऑफिस से कंफर्म कर लीजिए कि आपकी इम्तिहानी मशक़ें मौसूल हुई हैं या नहीं, इसके नंबर लगे हैं या नहीं।
याद रहे, ये इम्तिहानी मशक़ें फासलाती निज़ाम तालीम में बहुत अहमियत की हामिल हैं। अगर आप इन इम्तिहानी मशक़ों में पास हो जाएंगे तो आपको फ़ाइनल इम्तिहान में बैठने की इजाज़त होगी। अगर आप इन इम्तिहानी मशक़ों में फ़ेल हो गए तो आप फ़ाइनल इम्तिहान में बैठने के अहल नहीं होंगे और आपको इन्हीं कोर्सेज़ में दोबारा दाखिला लेना पड़ेगा। इम्तिहानी मशक़ों के बाद फ़ाइनल इम्तिहान का मरहला आता है। ये इम्तिहानात आम कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ की तरह आपके घर के नज़दीक इम्तिहानी मराकज़ में होते हैं, जिनकी इत्तला आपको शोबा इम्तिहानात की तरफ से मौसूल होती है, जिसमें आपके इम्तिहानी सेंटर का पता, तारीख़ और टाइम दर्ज होता है। अगर ये डेट शीट आपको मौसूल ना हो तो आप अपने नज़दीकी रीजनल ऑफिस या शोबा इम्तिहानात से हासिल कर सकते हैं, या आप हमारी वेबसाइट www.aiou.edu.pk से भी डाउनलोड कर सकते हैं। वर्कशॉप साइंस के कोर्सेज़ के अलावा और टीचर एजुकेशन के M Ed, B Ed, C T और पीटीसी के लिए लाजमी हैं। इनको पास करना भी ज़रूरी है। ये वर्कशॉप करवाना मुतल्लिका शोबे या रीजनल ऑफिस की जिम्मेदारी है। अगले सेमेस्टर में दाखिला। याद रहे कि अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी में साल में दो मरतबा दाखिले होते हैं। सेमेस्टर बहार के दाखिले फरवरी में, जबकि सेमेस्टर ख़िज़ां के दाखिले अगस्त में शुरू होते हैं। जैसे ही आपको पहले सेमेस्टर की किताबें मौसूल होंगी, उसके चंद रोज़ बाद आपको दूसरे सेमेस्टर का कंप्यूटराइज्ड दाखिला फॉर्म मौसूल हो जाएगा। अगर आपको ये दाखिला फॉर्म नहीं मिलता तो आप यूनिवर्सिटी के मेन कैंपस या अपने करीबी रीजनल ऑफिस से एक सादा फॉर्म लेकर उस पर roll number, registration number, semester और प्रोग्राम जिसमें आपने अपनी मर्ज़ी के कोर्सेज लिखकर या अगर आप अपना पता तब्दील करना चाहते हैं तो वो लिखकर मुतल्लिका बैंक में फ़ीस जमा करवा दें तो आपका दाखिला अगले सेमेस्टर में हो जाएगा। यूनिवर्सिटी एक्टिविटी। आठ मार्च को बैनुल अक़वामी ख़वातीन के हवाले से खुसूसी हंगामी इजलास हुआ। इस इजलास का मौजू था औरतों के मसाइल, उनका हल और अखलाकियात। इस इजलास की सदारत vice chancellor professor doctor Nazir Ahmad Sangi ने की। उन्होंने अपने ख़यालात का इजहार करते हुए कहा, अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी और मुल्क भर के छत्तीस शहरों में कायम यूनिवर्सिटी के इलाकाई दफातर को जल्द अज जल्द विमेन फ्रेंडली कैंपस बना दिया जाएगा, ताकि वो इत्मीनान क़ल्ब और यकसुई से फ़रोग़ इल्म के मुल्कगीर उमूर में अपना किरदार भरपूर तरीक़े से अंजाम दे सकें।
यूनिवर्सिटी के हॉस्टल में फौरी तौर पर ख़वातीन स्टाफ पर मुश्तमिल कैफेटेरिया कायम किया जा रहा है। इजलास में फैसला किया गया कि यूनिवर्सिटी की उन तमाम इमारतों में जहां ख़वातीन की ज़्यादा तादाद है या जहां तालिबात की आमद व रफ्त ज़्यादा है, फौरी तौर पर एक एक कमरा बतौर कॉमन रूम मुख्तस कर दिया जाएगा, जिसमें नमाज पढ़ने की सहूलत और वाशरूम वगैरह भी मौजूद होंगे। Vice chancellor professor doctor Nazir Ahmad Sangi ने कहा कि वो ज़ुबानी जमा खर्च करने पर नहीं बल्कि अमल पर यकीन रखते हैं।
मैं आप सबको इस पर्टिकुलर डे पे welcome कहता हूँ अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी की वाइस चांसलर की तरफ से। You will इंशाअल्लाह feel a difference in the decision making over here. तीन चीज़ों पे हमने कंप्रोमाइज़ नहीं करना इंशाअल्लाह। पहली चीज़ ये है कि वो क्वालिटी की एजुकेशन देनी है, जिसके पास उसमें एक थोड़ी सी कमी है, वीकनेस है, हमने उसके लिए एक्स्ट्रा एफर्ट करनी है, एक्स्ट्रा इंस्ट्रक्शन डेवलप करनी है इंशाअल्लाह। क्वालिटी में हमने कमी नहीं आने देनी। दूसरी चीज़ ये है कि हमने अपनी आउटरीच बढ़ानी है, और आउटरीच जो बढ़नी है वो अंडर प्रिविलेज एरियाज़ में जानी है, जिसमें ख़वातीन भी शामिल हैं, लो लेवल के, लो इनकम लेवल के जो हमारे यूथ हैं वो भी शामिल हैं, और ख़ास तौर पे ऐसे लोग जो अपनी एरियाज़ में रहते हुए एजुकेशन का ख्वाब तो देख सक रहे हैं, लेकिन वो एजुकेशन किसी डिफ़िकल्टी की वजह से हासिल नहीं करना चाह रहे।
सरवर कायनात आकाए दो जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी बेशक हमारे लिए बेहतरीन नमूना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के हवाले से यूनिवर्सिटी की जामे मस्जिद में सीरत तैयबा की रोशनी में तालीम व तरबियत के उन्वान से सेमिनार हुआ। पंजाब यूनिवर्सिटी के माहिर तालीम और आलिम दीन प्रोफेसर डॉक्टर महमूद हसन आरिफ इस सेमिनार के मुकर्रिर थे।
आज इन दुनिया में जो भी तरक्की है, दुनिया में जो भी रिफ़त है, ये सब कुछ बरकत है, ये सब कुछ सदका है उस अजीम हस्ती की दुनिया में तशरीफ़ आवरी का। हमारी गर्दनों पर एहसान है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। अगर आप तशरीफ़ न लाते और इस उम्मत के लिए पत्थर ना खाते, इस उम्मत के लिए कुर्बानी ना देते, तो आज भी दुनिया में उसी तरह अंधेरा होता।
आ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें निज़ाम तालीम व तरबियत अता फरमाया, अगर आप गैर जानिबदारी से तज्ज़िया करेंगे तो आपको ये बात वाज़ेह तौर पर नज़र आएगी कि आज हमारा जो सबसे बड़ा अलमिया है वो तालीम का भी है और तरबियत का भी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह पाक ने जो मकासिद देकर दुनिया में भेजा, जिन मकासिद के लिए अल्लाह ने मबूस फरमाया वो चार हैं। और मज़े की बात देखिए कि कुरान में उन चारों मकासिद का चार मकामात पे तज़किरा आया। मकासिद भी चार और तज़किरा भी चार जगहों पे है। सूरह बकरा में दो मरतबा, सूरह आल इमरान में एक मरतबा, सूरह जुमा में एक मरतबा। तालीम और तज़किया, तज़किया जो है वो तरबियत का दूसरा नाम है। खाली किताब पढ़ देना काफी नहीं है, खाली किताब पढ़ लेना काफी नहीं है, उसके साथ तरबियत की भी जरूरत है। और तरबियत का भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें एक तरीक़ाकार, उसका पूरा निज़ाम अता फरमाया, किस तरह से तरबियत करनी है।
आज न सिर्फ जुनूबी एशिया बदअमनी, दहशतगर्दी और मुआशी बदहाली का शिकार है, बल्कि पूरी दुनिया में बसने वाले अवाम गैर यकीनी की ज़िंदगी बसर करने पर मजबूर हो चुके हैं। हमें इन हालात का शिकार किसने बनाया है? अगर हम गौर करें तो इसका बुनियादी मुहर्रिक इस्लामी तालीमात से रूगर्दानी है। इन ख़यालात का इजहार अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के vice chancellor professor doctor Nazir Ahmad Sangi ने किया।
तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को देखा जाए तो ये तेईस साल जो थे वो तालीम तरबियत थी। हम उसको कहते हैं अपनी आजकल की लैंग्वेज में नॉलेज, स्किल्स और तज़किया, जिसको कहें कि एटीट्यूड चेंज। जब हम एक कादिर मुतलक को जवाबदा हैं, जब हम ये सोचें कि हमारे ऊपर किरामन कातबीन बैठे हैं जो हमारी अच्छी चीज़ों को भी लिख रहे हैं और बुरी चीज़ों को भी लिख रहे हैं, जब हमें कहा जाता है कि अमर बिल मरूफ व नही अनिल मुनकर, जब हमें कहा जाता है कि आप इंसाफ करो, जब हम ये लोग करने लगते हैं, किसकी मदद आती है? अल्लाह ताला की मदद आती है। अगर उसकी मदद शामिल हाल हो तो क्या कोई चीज़ मुश्किल है? बिल्कुल भी नहीं। इसलिए आज हम सब पे फ़र्ज़ होता है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन की हैसियत से कि जो पैगाम हमारे तक पहुंचा है।
जो सच्चा हमने देखा है, हमारी किताबें बताती हैं, हमारी मुशाहिदात बताते हैं, जिसकी सच्चाई पे हम सबको यकीन है, क्यों ना हम वो पैगाम लेके चले।
बलगल उला बेकमालिही कशफ़ दुजा बेजमालिही हसनत जमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि वालिही सल्लु अलैहि वालिही।
गुज़श्ता महीना रबीउल अव्वल का माह मुबारक था, क्योंकि इस महीने में हमारे प्यारे नबी रिसालत माब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए थे। यूनिवर्सिटी के ऑडिटोरियम में 24 मार्च को ईवा यानी एम्प्लॉयज़ वेलफेयर एसोसिएशन की तरफ से ख़वातीन के लिए ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतमाम हुआ, जिसमें यूनिवर्सिटी में काम करने वाली ख़वातीन ने शिरकत की और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मीलाद पढ़ा गया।
सल्ले अला पुकारो। सरकार आ रहे हैं, उठो ए बेसहारो। सरकार आ रहे हैं।
कभी मुझको नींद ऐसी सुला जाना, ऐ इश्के नबी मेरे दिल में भी समा जाना।
बारह रबीउल अव्वल को वो आया दुर्रे यतीम। बारह रबीउल अव्वल को वो आया दुर्रे यतीम।
सद लो मदीने आका करो मेहरबानियाँ, मैनू मजबूरियाँ ते दूरियाँ ने मारिया।
वर्कशॉप यूनिवर्सिटी के कुछ प्रोग्राम्स का लाज़मी जुज़्व होता है, जिनको पास करना ज़रूरी होता है। इस वक्त पूरे मुल्क में पीटीसी की वर्कशॉप जारी है।
आज आप यहाँ इकट्ठे हुए हैं, इसको हम कहते हैं कि ये पीटीसी की एक वर्कशॉप का फंक्शन है जो इनाग्रेशन फंक्शन कहलाता है। अब मैं आपके सामने वर्कशॉप के हवाले से चंद बातें कहना चाहूँगा कि जो पीटीसी की वर्कशॉप है ये बिल्कुल बीएड की वर्कशॉप की तरह की होती है। इसमें डेढ़ महीने का टोटल टोटल जो टाइम है वो तकरीबन डेढ़ महीने का होता है, यानी छः हफ्तों का। पहले जो दो हफ्ते हैं वो इंतहाई इम्पॉर्टेंट होते हैं। इसमें आपकी जो असातिज़ा कराम हैं वो आपको सिखाते हैं कि किस तरीके से रजिस्टर बनाना है, उसके ऊपर किस तरह से फोर्टी लेसन लिखते हैं और उसके साथ साथ आपको बताएंगे कि मॉडल कैसे बनाते हैं, चार्ट कैसे लिखते हैं। तो ये बच्चों जो पहले फिफ्टीन डेज़ हैं ये हमारी वर्कशॉप में बहुत ही कलीदी किरदार अदा करते हैं। उसके बाद जो चार हफ्तों की बच्चों टीचिंग प्रैक्टिस है वो वो आपने एक ऐसे इदारे में जाना है वो जो रजिस्टर्ड इदारा हो। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी जिस जिस तरीके से चाहती है कि हम बच्चों को टीचर बनाएं, तो उसका ये जो दरमियान वाला हिस्सा है इस लिहाज से बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आपने वो जो दस लेसन पूरे करने हैं उनमें वो मराहिल तय कर जाने हैं एक अच्छे उस्ताद बनने के।
इस वर्कशॉप में टीचिंग प्रैक्टिस करवाई जाती है।
आप बच्चे को हर हर बात लिख कर देते हैं, क्योंकि वन से लेकर फिफ्थ क्लास के बच्चों तक इतनी उनमें काबिलियत नहीं है कि वो आपका टोटल लेक्चर ज़ुबानी अपने माइंड्स में रख लें। इसके लिए आप हर हर चीज़ उन्हें नोट कर कर देते हैं ताकि जब वो घर जाएं तो उनके पेरेंट्स जब नोटबुक्स खोलें तो उन्हें पता हो कि टीचर ने क्या पढ़ाया है, उन्होंने घर से हमें बच्चों ने क्या पढ़ के जाना है और आपने कल क्या सुनना है।
टीचिंग के दौरान हमारे रीजनल ऑफिसेज की तरफ से बाकायदा ट्यूटर और सुपरवाइज़र को चेक एंड बैलेंस किया जाता है और वहाँ सेंटर पर आए हुए तलबा और तालिबात के काम को चेक किया जाता है। वर्कशॉप में चार्ट और मॉडल बनाना और इनकी प्रेजेंटेशन करना।
स्टूडेंट्स को डिफरेंट चार्ट्स, मॉडल्स बनाने के लिए दिए जाते हैं जिसमें उनकी प्रेजेंटेशन होती है। ये बहुत से और डिफरेंट उस पर लेवल्स पे की जाती है। मैट्रिक के लिए जैसे डिफरेंट टॉपिक्स दिए जाते हैं, उसमें स्टूडेंट्स प्रिपेयर करते हैं, उसमें हम उनके चार्ट्स में, मॉडल्स में, लेसन प्लान में, रजिस्टर्स में हेल्प आउट करते हैं।
वर्कशॉप मुकम्मल करने के बाद ये तालिब इल्म अपने स्कूलों में जाकर अपने तालिब इल्मों को किस तरह पढ़ाते हैं।
मुझे अपनी टीचिंग में कुछ थोड़ा वीकनेस नज़र आई और मुझे फिर पता चला कि अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी टीचर टीचर्स को ट्रेनिंग करने का भी कोर्सेज़ करवाती है। फिर मैंने पीटीसी में एडमिशन लिया और पीटीसी में एडमिशन लेने के बाद जो मेरा फ़र्स्ट सेमेस्टर था उसमें भी मुझे काफ़ी मेरे में चेंजिंग आई। उसमें मुझे बच्चों के अमली नफ्सियात और इन चीज़ों को पढ़ने के बाद मुझे काफ़ी पता चला कि बच्चों की नफ्सियात और उनके ज़हनी रुझानात और तवज्जो, ये सारी चीज़ें उनकी टीचिंग, उनके जो होते हैं ना लर्निंग में काफ़ी अफेक्ट अफेक्टेड होती हैं।
लेकिन जब मैंने वर्कशॉप स्टार्ट की तो मुझे इससे काफ़ी इम्प्रूवमेंट हुई कि मैंने अपनी ख़ामियों को दूर किया और स्टूडेंट्स को बताया कि किस तरीके से हमने स्टूडेंट्स को पढ़ाना है, टीचर्स ने हमें बताया। और इसके अलावा हमें ये बताया गया कि हमने क्लास में लेसन को सिर्फ़ एक ही पैरे में नहीं पढ़ाना, बल्कि हमने दो हिस्सों में पढ़ाना है।
एक ख़ास बात अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी की ये है कि ये बच्चों को एवियर्स मॉडल और चार्ट की मदद से बच्चों को पढ़ाने का और उन्हें समझाने का तरीका इसमें बताया जाता है।